दोस्तों, आज के इस वीडियो में Passport का ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे आप लोग को फिलअप करना है, कैसे आप लोग को ऑनलाइन अप्लाई करना है, पूरा कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में मैं आप लोग को दिखलाने वाला हूं। तो उसके पहले अगर चैनल पे आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चलिए आप लोग को बताते हैं कैसे आप लोग को फिलअप करना है, कंप्लीट प्रोसेस आप लोग को लाइव दिखलाते हैं। इसके लिए आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर ले चलते हैं।
देखिए, आप लोग को indian passport apply करने के लिए सबसे पहले passport India dot G O V dot in इस वेबसाइट पे आना। देखिए यहाँ पे कुछ फेक वेबसाइट के लिए अलर्ट किया गया है कि इस वेबसाइट पे आपको नहीं जाना। जैसे कि यहाँ पे देखिए ये तीन चार पाँच वेबसाइट दिया है। अगर आप इस वेबसाइट पे जाके अपना फॉर्म फिलअप करते हैं और पैसा पे करते हैं तो आपका पैसा तो समय तो जाएगा ही जाएगा, साथ में आपका पैसा भी सब कुछ चला जाएगा। तो ये फेक वेबसाइट है। इससे आप लोग को बचने के लिए आप लोग को तरीका बता देते हैं। देखिए इस वेबसाइट पर आपको आना है। देखिए गूगल में अमित टेक इंजीनियरिंग या W W W dot A T O dot in ये सर्च करेंगे। ये सर्च करेंगे तो यहाँ पे पुश नोटिफिकेशन आता है, आप इसको अलाउ जरूर करें और नीचे स्क्रॉल करके आपको आना है। जब नीचे स्क्रॉल करके आएंगे देखिए यहाँ पे Indian passport online apply status fees document, simple सा इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे ना, देखिए यहाँ पे सारा प्रोसेस वगैरह बताया गया है। तो आपको नीचे यहाँ पे ऑल लिंक वाले पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे आपको मिल जाएगा passport application online registration. Simple सा आपको इस पर क्लिक here पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे देखिए ऑफिशियल वेबसाइट पर डायरेक्ट रीडायरेक्ट आपको कर दिया जाएगा, आपको कहीं पे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये चीज़ें आप लोग को ध्यान में रखना है। बाकी आप डायरेक्ट भी ऑफिशियल वेबसाइट पर अगर आपको वेबसाइट ये मालूम है, अगर आप गूगल में सर्च कर सकते हैं तो ये भी सर्च करके यहाँ पर आ सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज आप इसे अमित टेक इंजीनियरिंग आप गूगल में सर्च करके यहाँ से ना आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आ सकते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे हम रजिस्टर यहाँ पे रजिस्ट्रेशन यहाँ passport application online registration click here पे हमने क्लिक किया, ये आपके सामने इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। और आप लोग को बता दें कि यहीं पे आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, सभी डॉक्यूमेंट पर यहाँ पे प्रूफ डीओबी के तौर पे किस पे कौन सा यहाँ पे आपको प्रूफ देना पड़ेगा, कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा, सारा डिटेल यहाँ पे बताया गया। इसको यहाँ से आप रीड आउट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपको Passport ऑफिस आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे Passport ऑफिस लोकेशन अपना चूज करेंगे, तो जो भी आपका लोकेशन होगा वो चूज करेंगे। हम अपने केस में लखनऊ चूज करेंगे। यहाँ पे देखिए आप अब देखिए यहाँ पे आपको गिवन नेम फिलअप करना है। गिवन नेम में आपका फर्स्ट नेम आएगा और मिडिल नेम आएगा। अगर मिडिल नेम है तो फिलअप करिए, नहीं तो आप फर्स्ट नेम यहाँ पे फिलअप कर देंगे। जैसे मान लीजिए मेरा नाम अमित कुमार यादव है तो यहाँ पे अमित कुमार लिखेंगे और यादव देखिए यहाँ पे सर नेम में आपको लास्ट नेम फिलअप करना है। सर नेम में जैसे हम यादव लिख देंगे। अगर मान लीजिए मेरा अमित कुमार ही नाम केवल है तो यहाँ पे हम अमित कुमार ही केवल यहाँ पे डाल देंगे, सर नेम हम छोड़ देंगे, ये कंपलसरी नहीं है, ठीक है। उसका देखिए यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ फिलअप करना है। डेट ऑफ बर्थ फिलअप करने के लिए इस पर क्लिक करें। पहले आपको ईयर सेलेक्ट करना है, उसके बाद यहाँ से मंथ सेलेक्ट करिए, उसके बाद यहाँ पे डेट जो है वो डेट सेलेक्ट करेंगे, ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। तो जो आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो वो यहाँ पे फिलअप करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी फिलअप करना है। जो भी आपका ईमेल आईडी हो उसे फिलअप कर लीजिए। अगर इसी ईमेल आईडी को अपना लॉगिन आईडी बनाना चाहते हैं, सिंपल सा इसे, इसे यस पे क्लिक करिए। अदरवाइज अगर नहीं बनाना चाहते नो पे क्लिक करके आप अलग अलग भी कोई अलग आईडी भी बना सकते हैं। तो हम इसको बनाना चाहते हैं, सिंपल सा यस पे क्लिक करेंगे।
उसका यहाँ पे आपको पासवर्ड अपना बनाना है। पासवर्ड किस टाइप का बनाना है, इस टाइप का आपको पासवर्ड बनाना है, जैसे कुछ कैपिटल, कुछ स्मॉल लेटर, कुछ नंबर, कुछ कैरेक्टर आपको रख के अपना पासवर्ड बना लेना है। देखिए जो पासवर्ड यहाँ पे फिलअप करेंगे उसे ही आपको यहाँ पे दोबारा से फिलअप करके कंफर्म करना है, ताकि आपका पासवर्ड कंफर्म हो जाए कि आप सही डालें। उसका देखिए हिंट क्वेश्चन में आपको सेलेक्ट करना है, इसमें कुछ भी एक सेलेक्ट कर लीजिए, आपको पासवर्ड रिकवर करते टाइम यही आपको फिलअप करना पड़ेगा। उसको हिंट आंसर में जो भी आप अपना, जैसे कि हम बर्थ सिटी हम फिलअप किए हैं तो जो भी हम बर्थ सिटी अगर फिलअप करते हैं अपना, तो वही हमको पासवर्ड रिकवर मतलब रिकवर करते टाइम ये फिलअप करना पड़ेगा। उसको ये कैरेक्टर फिल करके यहाँ पे आपको रजिस्टर पे सिंपल सा क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पूरा डिटेल फिलअप कर लिया। अब हम क्या करेंगे, रजिस्टर पे सिंपल सा क्लिक करेंगे। अब देखिए जैसे हम रजिस्टर पे क्लिक किए, आपके यहाँ ईमेल आईडी पे जो भी, जैसे कि हमने जो ईमेल आईडी दिया है उस पर एक लिंक भेजा जाएगा। आप जो ईमेल आईडी देंगे उस पर एक लिंक भेजा जाएगा, उस पर क्लिक करके आपको अपना अकाउंट एक्टिवेट कर देना है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का ईमेल आएगा, congratulation you have register successfully on passport Seva. Simple आपको क्या करना होगा, ये जो लिंक है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखिए इंटर यूजर आईडी, यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी फिलअप करके आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे देखिए हमने यहाँ पे फिलअप कर लिया ईमेल आईडी, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। देखिए सबमिट पे क्लिक करते ही your account has been activated successfully, आपका अकाउंट सक्सेसफुली एक्टिवेट हो जाएगा। मेरा यहाँ पे हो चुका है। अब आपको क्या करना है, सिंपल सा देखिए यहीं पे आपको एक ऑप्शन और मिल जाएगा, passport application online login. Simple सा आपको क्लिक here पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी फिलअप करके कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो सिंपल सा हम ईमेल आईडी फिलअप के लिए कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपका ईमेल आईडी शो होगा, यहाँ पे जो आप पासवर्ड क्रिएट किए हैं वो पासवर्ड यहाँ पे फिलअप करेंगे। उसके बाद ये जो कैरेक्टर है यहाँ पे फिलअप करके आपको क्या करना है, लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पे हम डिटेल फिलअप कर लिए, हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे। अब देखिए जैसे लॉगिन आप यहाँ पे हो जाएंगे, देखिए application for fresh passport and re issue of passport, simple सा इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन मिलता है, देखिए यहाँ पे अल्टरनेटिव दूसरे वाले में आपको पीडीएफ आप डाउनलोड करके उसको फिलअप करके आप इसको अपलोड कर सकते हैं, या आप डायरेक्ट ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करेंगे, सिंपल सा यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपल सा आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, जो भी स्टेट हो। उसके बाद यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट हो वो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे हम लखनऊ सेलेक्ट कर लिए। देखिए लखनऊ सेलेक्ट करते ही यहाँ पे आपको अप्लाई फॉर, यहाँ पे फ्रेश passport आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको नॉर्मल सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको 36 पेजेस सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। देखिए यहाँ पे आपको अपना गिवन नेम फिलअप करना है, जिसमें फर्स्ट नेम और मिडिल नेम होगा। उसके बाद यहाँ पे सर नेम इस वाले कॉलम में आपको फिलअप करना है बॉक्स में, अगर सर नेम हो तो फिलअप करिए, अदरवाइज आप इसको छोड़ सकते हैं। उसका यहाँ पे आपको जेंडर बताना है, मेल फीमेल क्या है वो आप यहाँ पे बताएंगे। उसके देखिए यहाँ पे आपको किसी और नाम से जाना जाता है, ये जो नाम दिए इसके अलावा, तो यहाँ पे यस करेंगे और वो नाम यहाँ पे ना फिलअप कर देंगे। अगर नहीं जाना जाता सिंपल सा आप यहाँ पे नो पे क्लिक कर देंगे। आपने कभी अपना नाम चेंज वगैरह किया है तो यस करेंगे, अगर नहीं किए हैं तो यहाँ पे चेंज अगर किए हैं तो वो नाम यहाँ पे आपको फिलअप करना होगा, नहीं किए हैं तो सिंपल सा आप नो पे क्लिक कर देंगे।
उसको देखिए यहाँ पे आप डेट ऑफ बर्थ अपना फिलअप करेंगे। डेट ऑफ बर्थ फिलअप करने के लिए हम पहले ही बता चुके हैं, इस पर क्लिक करके अपना ईयर पहले सेलेक्ट करिए, उसके फिर यहाँ पे मंथ सेलेक्ट करिए, फिर डेट आप सेलेक्ट कर लेंगे, ऑटोमेटिक यहाँ फिलअप हो जाएगा। उसके बाद अगर आपका birth of place out of India है तो यहाँ पे यस करेंगे, अगर नहीं है तो सिंपल से आप यहाँ पे नो पे क्लिक कर देंगे। उसके देखिए यहाँ पे बर्थ सिटी टाउन आपका क्या है, विलेज, अगर विलेज है मतलब कस्बा, विलेज, गाँव, कस्बा, सिटी, शहर क्या है वो यहाँ पे आप फिलअप करेंगे। उसके देखिए स्टेट यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है, जो भी आपका स्टेट हो वो सेलेक्ट करेंगे। उसका यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा, जो भी स्टेट आप सेलेक्ट करेंगे उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट शो होगा। यहाँ पे आपको मैरिटल स्टेटस बताना है कि अगर आप सिंगल हैं, आपका शादी नहीं हुई तो सिंगल सेलेक्ट करिए, अगर डिवोर्स वगैरह हुआ तो इसको सेलेक्ट करिए, मैरिड है तो इसको सेलेक्ट करिए, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। उसके नीचे आपको स्क्रॉल करके चलना है। उसको देखिए यहाँ पे सिटीजनशिप ऑफ इंडिया बाई, मतलब मतलब कि आप इंडियन सिटीजन कैसे हैं तो वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे हम बर्थ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर देना है, अगर अवेलेबल है तो दीजिए, अदरवाइज आप छोड़ सकते हैं। इस वाले कॉलम में आपको वोटर आईडी यहाँ पे नंबर आपको फिलअप करना है, अगर है तो यहाँ पे फिलअप करिए, अदरवाइज आप इसे छोड़ सकते हैं। उसके देखिए यहाँ पे इंप्लॉयमेंट टाइप्स आपका क्या है वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, आपका जो भी है वो यहाँ पे सेलेक्ट करिए। जैसे कि हमने सेल्फ एम्प्लॉयड यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। उसके देखिए अगर आपके पेरेंट गवर्नमेंट सर्विस में है तो यहाँ पे यस करेंगे, अदरवाइज यहाँ पे आप नो पे क्लिक कर देंगे। उसके देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप बताएंगे कि आपका क्या है वो अपना अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको बताना है। अब देखिए यहाँ पे अगर आप नॉन ईसीआर कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ पे यस करेंगे। कौन कौन नॉन ईसीआर कैटेगरी में आता है, क्लिक here पे आप क्लिक करके यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। अगर आप टेंथ पास हैं, अगर टेंथ पास हैं या उससे ऊपर आपके पास है डिग्री वगैरह तो यहाँ पे यस करेंगे, आप नॉन ईसीआर कैटेगरी में आएंगे। अगर टेंथ पास नहीं है तो आप नॉन ईसीआर कैटेगरी में नहीं आएंगे, तो सिंपल से आपको नो पे क्लिक करना हो। तो यहाँ पे देखिए हमने ग्रेजुएशन सेलेक्ट किया है तो हम मतलब टेंथ पास हैं तो हम यहाँ पे यस पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर फिलअप करना है और यहाँ पे ना आपको यस पे क्लिक करना है। देखिए मैंने पूरा डिटेल यहाँ पे फिलअप कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, देखिए इस चेक बॉक्स को भी हमने चेक कर दिया। अब हम क्या करेंगे, सेव माई डिटेल पे हम सिंपल सा क्लिक करेंगे। देखिए जैसे हमने सेव माई डिटेल पे हमने क्लिक किया, your application form has been save successfully यहाँ पे सेव हो चुका है। अब हम नीचे स्क्रॉल करके चलेंगे। देखिए नीचे स्क्रॉल करके आएंगे, इस चेक बॉक्स को फिल करना है और नेक्स्ट पे सिंपल सा आपको क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे आपको अपने फादर नेम आपको अपना फिलअप करना है, जो भी आपके पिता का नाम है यहाँ पे, या लीगल गार्जियन का नाम भी यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे फर्स्ट नेम आपको fill up, given name fill up करना है, जिसमें फर्स्ट नेम मिडिल नेम होगा, उसका सर नेम हो तो फिलअप करिए, अदरवाइज आप इसे छोड़ भी सकते हैं। उसके यहाँ पे मदर नेम आपको फिलअप करना है। अगर यहाँ पे देखिए गिवन नेम में आपको first name last name mother name का आपको फिलअप करना है, गिवन नेम में रहेगा, सर नेम हो तो फिलअप करिए, अदरवाइज आप इसे छोड़ भी सकते हैं। उसका देखिए कोई लीगल गार्जियन भी है तो उनका भी नाम यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसको छोड़ दीजिए। जैसे देखिए हमने पूरा डिटेल यहाँ पे फिलअप कर लिया है। यहाँ पे हमारा सर नेम नहीं है तो हम सिंपल सा सर नेम यहाँ पे छोड़ दिए हमने, हम सर नेम नहीं लगाते हैं पिता में। तो सिंपल से देखिए सेव माई डिटेल पे सिंपल सा हम क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे आपका जो डिटेल है वो फाइनली सेव हो चुका हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, सिंपल सा नेक्स्ट पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिलअप करना है। अगर आपका एड्रेस आउट ऑफ इंडिया मतलब इंडिया का नहीं है, इंडिया से बाहर का है, तो यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे, वो एड्रेस यहाँ पे फिलअप करेंगे। जैसे कि यहाँ पे कंट्री भी सिलेक्ट करने को आ जाएगा।
उसका रीजन भी आपको सेलेक्ट करने को हो जाएगा, सारा चीज़ें यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अगर आपका इंडिया का है, सिंपल सा यहाँ पे नो पे आप क्लिक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना हाउस नंबर और स्ट्रीट नेम आपको फिलअप करना है। उसका देखिए यहाँ पे विलेज, टाउन, सिटी, गांव, कस्बा, शहर का नाम यहाँ पे अपना फिलअप करेंगे। उसका यहाँ पे आप अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, स्टेट क्या है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। उसका यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, क्या डिस्ट्रिक्ट है। उसके बाद यहाँ पे आपको पुलिस स्टेशन आपको अपना सेलेक्ट करना होगा। उसके देखिए यहाँ पे आपको अपना पिन कोड फिलअप करना है, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर फिलअप करना है, यहाँ पे टेलीफोन नंबर है तो फिलअप करिए, अदरवाइज आप इसको छोड़ दीजिएगा। उसके देखिए यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी फिलअप करना है। ईमेल आईडी आपको फिलअप करने के बाद अगर आपका कोई परमानेंट एड्रेस है तो यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पे देखिए अगर is your permanent address same as present address, जो ये एड्रेस फिलअप किए हैं वही अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप क्या करेंगे, यस पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज आप नो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप वो अपना परमानेंट एड्रेस फिलअप कर देंगे। एग्जाम्पल के लिए मैं आप लोगों को बता दूं, मान लीजिए हम यूपी में रहते हैं तो यहाँ पे हमने यूपी का एड्रेस फिलअप कर दिया। हमारा जो परमानेंट एड्रेस है वो मान लीजिए बिहार का है तो सिंपल सा यहाँ पे हम बिहार का एड्रेस फिलअप कर देंगे। अगर जो एड्रेस हम ये फिलअप किया वही हमारा परमानेंट एड्रेस है, सिंपल सा यस पे हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको क्या करना होगा, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे देखिए मैंने पूरा डिटेल फिलअप कर लिया, हम क्या करेंगे, सेव माई डिटेल पे हम सिंपल सा क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, ओके पे क्लिक करना है। अब देखिए आपका डाटा यहाँ पे सक्सेसफुली सेव हो जाएगा। अब आपको नीचे स्क्रॉल करके चलना है और यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहीं पे ओके का ऑप्शन मिलेगा, आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पे आपको इमरजेंसी कंटेक्ट नंबर देना है, यहाँ पे नेम एंड एड्रेस और यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर और यहाँ पे आपको ईमेल आईडी हो तो फिलअप करिए, अदरवाइज इसे छोड़ दीजिएगा कि मतलब आपसे कंटेक्ट नहीं हो पाता है तो आपके फ्रेंड्स वगैरह जो भी हैं उनका आप यहाँ पे कंटेक्ट इमरजेंसी कंटेक्ट नंबर दे देंगे तो उनसे कंटेक्ट कर लिया जाएगा। तो वो आपको यहाँ पे फिलअप करके क्या करना है, सेव माई डिटेल पे आपको क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। देखिए जैसे मैंने सारा डिटेल फिलअप कर लिया, हम सेव माई डिटेल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन सक्सेसफुली सेव हो चुका है। अब आपको क्या करना होगा, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे आपको बताना है कि आपने कभी भी कोई आइडेंटिटी सर्टिफिकेट होल्ड किया है, यहाँ पे हेल्ड या होल्ड किया है। नॉर्मली जो इशू किससे के द्वारा किया जाता है, देखिए यहाँ पे तिब्बतन या अदर स्टेट के लोगों के लिए इशू किया जाता है। अगर होल्ड किया है तो यहाँ पे यस या नो अपने अकॉर्डिंग बताएंगे, तो यहाँ पे आप नो रहने दीजिए। अगर आप होल्ड किए हैं तो यस कर दीजिए, नहीं तो आप नो पे क्लिक कर देंगे। उसको देखिए यहाँ पे डिटेल ऑफ प्रीवियस करंट, यहाँ पे डेवलपमेंटिक ऑफिशियल passport, यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन चूज करना है, ध्यान रखना है कि डिटेल नॉट यहाँ पे अवेलेबल पे आपको क्लिक कर देना है। उसके देखिए अगर आप कभी passport के लिए अप्लाई किए थे तो यहाँ पे यस करेंगे। इसके पहले अगर आप passport के लिए फॉर्म फिलअप किए थे तो यस करिए, अप्लाई वगैरह किए थे, नहीं तो आप यहाँ पे नो पे क्लिक करेंगे। सेव माई डिटेल पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना होगा, नेक्स्ट पे सिंपल सा क्लिक कर देना है। उसका देखिए यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि यहाँ पे आपके ऊपर कोई क्रिमिनल केस वगैरह प्रोसेसिंग वगैरह है, पेंडिंग वगैरह चल रहा है कोई केस वगैरह, तो यहाँ पे यस करेंगे। अदरवाइज आप इसको सबको सभी को यहाँ पे आपको नो कर देना है। तो इसमें वो सारी चीज़ें हैं। अगर आप आपको कोर्ट ने कभी भी आपसे बाहर आपको जाने के लिए रोक लगाई है तो वो भी यहाँ पे आपसे पूछा जाता है। तो सारा डिटेल आपको यहाँ पे पढ़ के चाहें तो आप फिलअप कर सकते हैं, बाकी अदरवाइज आप इसको नो करना होगा और नेक्स्ट पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पे आपका passport का प्रीव्यू दिखाया जा रहा है, कुछ इस टाइप का होगा।
यहाँ पे देखिए टाइप पी, यहाँ पे इंडियन, उसके यहाँ पे आपका नाम रहेगा, यहाँ पे नेशनलिटी, यहाँ पे लिंग आपका बताया जाएगा मेल है फीमेल है, उसका डेट ऑफ बर्थ यहाँ जन्म स्थान रहेगा, यहाँ पे आपके माता पिता का नाम रहेगा। और यहाँ पे देखिए अप्लीकेंट फोटो, ये आपके passport जब आप जाएंगे वेरिफिकेशन कराने तो यहाँ passport ऑफिस में आपका फ़ोटो लिया जाएगा, वहीं पे वहीं पे आपका सिग्नेचर भी लिया जाएगा, यहाँ पे सिग्नेचर शो होगा। अब आपको नीचे स्क्रॉल करके चलना होगा और यहाँ पे आपका एड्रेस होगा, आपको नेक्स्ट पे सिंपल सा क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे आपको अपना बर्थ डॉक्यूमेंट आपको सेलेक्ट करना है, बर्थ सर्टिफिकेट के तौर पे आप क्या लगाना चाहते हैं, तो यहाँ पे दिया गया है क्या क्या आप लगा सकते हैं, या मल्टीपल ऑप्शन दिया गया है जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी बिल और वोटर आईडी कार्ड नंबर वगैरह जो भी गवर्नमेंट के द्वारा इशू किया गया, कोई ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह, ये सब लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आधार का भी ऑप्शन दिया है, तो हम यहाँ पे आधार कार्ड हम सेलेक्ट कर लेंगे। उसके देखिए यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा proof of present residential address क्या है, वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे भी आधार कार्ड है तो सिंपल सा हम यहाँ पे आधार कार्ड हम सेलेक्ट कर लेंगे। उसके देखिए यहाँ पे आपको passport सेवा एसएमएस सर्विस आपको चाहिए तो सिंपल सा आप यस पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसका यहाँ पे जो आप मोबाइल नंबर देंगे उस पर आपका जो भी आपके passport का स्टेटस होगा वो सब आपके एसएमएस के थ्रू आपको प्राप्त होता रहेगा। तो इसका आपको फिफ्टी रुपये चार्ज है, इसका आपको देना पड़ेगा, ये आपको passport ऑफिस में ही आपको देना है। उसके आपको नीचे स्क्रॉल करके चलना है। अगर आप नहीं इसका सेवा लेना चाहते हैं ये तो आप सिंपल सा यहाँ पे नो पे इसको अनचेक कर देंगे, यहाँ पे आप नो पे यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लिक हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके चलना है। यहाँ पे देखिए आपको अपना प्लेस फिलअप करना है, कहाँ से आप फॉर्म फिलअप कर रहे हैं। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट डेट यहाँ पे फिलअप रहेगा, जो भी डेट रहेगा उसका I agree पे आपको क्लिक करना है, सेव माई डिटेल पे आपको क्लिक करना है और सेव माई डिटेल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे प्रीव्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके अपना प्रीव्यू भी देख सकते हैं। देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पे सेव माई डिटेल पे हमने क्लिक किया था, यहाँ पे सेव हो चुका है। अब हम नीचे स्क्रॉल करके चलेंगे और यहाँ पे आपको हम यहाँ पे प्रीव्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके हम ना प्रीव्यू अपने एप्लीकेशन फॉर्म का देख लेंगे। देखिए जैसे हमने प्रीव्यू पे क्लिक किया, यहाँ पे पूरा प्रीव्यू आपके फॉर्म का दिखलाएगा, इसको आपको चेक कर लेना है। अगर आप इसको प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ प्रिंट पे क्लिक करके प्रिंट कर सकते हैं, नहीं तो आपको क्लोज पे सिंपल सा क्लिक कर देना है। और आपको क्या करना होगा, सबमिट फॉर्म पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपके सामने पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको सिंपल सा क्लिक करना है। देखिए जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, या तो आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं या चालान के माध्यम से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम चूज करेंगे सिंपल सा ऑनलाइन मोड, इस वाले चेकबॉक्स को फिल करेंगे और नेक्स्ट पे हम सिंपल सा क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए आपका एप्लीकेशन नंबर शो होगा, यहाँ पे आपका गिवन नेम शो होगा, यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ शो होगा। सिंपल सा आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए अपॉइंटमेंट, जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे शेड्यूल ऑफ अपॉइंटमेंट आपको आ जाएगा। जिस भी इसमें अपॉइंटमेंट खाली है वह यहाँ पे अवेलेबल दिखलाएगा किस डेट को खाली है। जैसे कि यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे पी एस के लखनऊ तीन बारह दो हज़ार इक्कीस को खाली है। सिंपल आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है, यहाँ पे आपको लोकेशन चूज करना है, जो भी पास, passport ऑफिस आप चूज करना चाहते हैं वो यहाँ पे चूज करेंगे अपने अकॉर्डिंग। और सिंपल सा ये जो कैप्चर है यहाँ पे फिल करके आपको नेक्स्ट पे सिंपल सा क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पे देखिए हमने फिलअप कर लिया, हम नेक्स्ट पे सिंपल सा हम क्लिक करेंगे।
देखिए जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे सारा डिटेल्स होगा। यहाँ पे देखिए पंद्रह सौ रुपये आपको फीस पेमेंट करना है। यहाँ पे अगर आप अपॉइंटमेंट डेट यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं, सिंपल सा इस कैलेंडर पे आप क्लिक करेंगे, इस, इस डेट को अपॉइंटमेंट डेट यहाँ पे खाली है तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं जो ग्रीन कलर का है, तो जो ग्रीन कलर का है, बाकी जो रेड कलर का है ये बुक हो चुके हैं। अब आपको क्या करना होगा, सिंपल सा पे एंड बुक अपॉइंटमेंट पे आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाता है, आप किसके थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं वो ऑप्शन यहाँ से ना चूज करेंगे। अगर आप नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके कर सकते हैं, या इसका जीरो जीरो रुपये चार्ज है। अगर अदर बैंक के नेट बैंकिंग से करते हैं तो छः रुपये आपको चार्ज देना पड़ेगा। अगर एस बी आई के डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं सिंपल सा यहाँ पे क्लिक करके कर सकते हैं। अदर बैंक के डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं तो क्लिक here पे क्लिक करके आप कर सकते हैं। क्रेडिट कार्ड से छब्बीस रुपये पचपन रुपये पैसे चार्ज करेंगे। यहाँ भीम यू पी आई का भी ऑप्शन दिया है। करने के बाद यहाँ पे अपना होम पे आएंगे, एप्लीकेशन होम पे आपको आ जाना है। और यहाँ पे देखिए आप जितने भी फॉर्म सबमिट किए होंगे यहाँ पे view save and submitted application form पे क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ए आर एन नंबर आपको मिल जाएगा, एप्लीकेंट नेम यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ पे पेमेंट डेट यहाँ पे आपको दिखेगा, यहाँ पे पेमेंट स्टेटस यहाँ पे दिखलाएगा। सिंपल सा आपको इस पर क्लिक करना है इस वाले चेक बॉक्स पे। और सिंपल सा यहाँ पे देखिए अगर आप पेमेंट किए होंगे तो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे देख सकते हैं। अगर नहीं पेमेंट किया सिंपल सा इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे पे एंड शेड्यूल पे आपको क्लिक करना होगा। तो जैसे हम इस पर क्लिक कर रहे हैं देखिए अभी इनिशिएटेड है तो हम आगे का प्रोसेस किए थे तो इसकी वजह से यहाँ पे नहीं शो हो रहा है। अदरवाइज आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट लेना चाहते थे यहाँ पे क्लिक here पे आपको क्लिक करना है। और सिंपल से आपको क्या करना है, व्यू प्रिंट सबमिटेड फॉर्म पे आपको क्लिक करना है। यहाँ प्रिंट आउट लेकर रख सकते हैं। इसका लेने के बाद यहाँ पे देखिए आपको मिलेगा अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट। आप यहाँ से चाहें तो अपना सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, ये मैंडेटरी नहीं है, आप Passport ऑफिस में भी जाके आप सबमिट कर सकते हैं। इसका साइज वगैरह यहाँ पे बताया गया है कि एक एम बी का होना चाहिए। सिंपल से आपको अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट पे पहले क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए अटैचमेंट टाइप्स में आपको सेलेक्ट करना है कि एड्रेस, एड्रेस प्रूफ यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। उसका देखिए अटैचमेंट डिस्क्रिप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो सिंपल सा हमें देखिए एड्रेस प्रूफ हमने सेलेक्ट किया तो यहाँ पे आप क्या देना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे आधार कार्ड हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। ये आधार कार्ड है। उसका देखिए यहाँ पे चूज फाइल पे आपको क्लिक करना है, जहाँ पे भी आपका फाइल हो वहाँ से सेलेक्ट करेंगे और यहाँ अपलोड पे आपको क्लिक कर देना होगा। तो चलिए हम यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करते हैं और जहाँ पे भी आपका फाइल है, जहाँ पे भी आप डॉक्यूमेंट स्कैन करके रखें पीडीएफ वगैरह, वो यहाँ से सेलेक्ट करें। जैसे मेरा यहाँ पे हमने सेलेक्ट किया, ओपन पे हम सिंपल सा क्लिक कर देंगे। अब आपको क्या करना होगा, अपलोड पे सिंपल सा क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देखिए अपलोडिंग शुरू हो गया है। तो देखिए यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड हो चुका है, अपलोडेड यहाँ पे दिखा रहा है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अटैचमेंट टाइप पे सिलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ पे आप क्या देना चाहते हैं वो यहाँ सेलेक्ट करेंगे। अटैचमेंट टाइप्स में इसमें भी हम आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे। देखिए यहाँ पे आधार कार्ड है, सिंपल सा हमने इसको सेलेक्ट किया, चूज फाइल पे क्लिक करेंगे, जहाँ पे भी आधार कार्ड है उसे हम सेलेक्ट करेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे।
अपलोड पे हम सिंपल सा क्लिक कर देंगे। यहाँ पे नॉन ई प्रूफ हम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अटैचमेंट डिस्क्रिप्शन में हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो सिंपल से यहाँ पे matriculation higher education pass certificate हम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ चूज फाइल पे आपको क्लिक करना है, या आप चाहें तो इसे डिजी लॉकर से भी एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करके हम इसे भी अपलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने नॉन ई प्रूफ भी यहाँ पे हमने अपलोड कर दिया है। ये अपलोड करने के बाद अब आपको क्या करना है, सिंपल सा यहाँ पे व्यू सेव एंड सक्सेस यहाँ पे सबमिटेड एप्लीकेशन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे इसे आपको जो भी है यहाँ पे चेक बॉक्स जितने फॉर्म फिलअप किए रहेंगे जिसका आप यहाँ पे सारी चीज़ें चेक करना चाहिए उसको चेक करेंगे। और यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, इस पे क्लिक here पे, और यहाँ पे देखिए प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट पे आपको क्लिक करके इसका रिसिप्ट आपको प्रिंट कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए आपको प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए पेमेंट स्टेटस नॉट पेड दिखला रहा है क्योंकि हम एक डेमो भर के आप लोग को दिखलाए हैं कैसे आप लोग को फॉर्म फिलअप करना है। जब आप इसका पेमेंट कर देंगे तो यहाँ पे पेड का यहाँ पे पेड दिखाएगा नॉट पेड की जगह पे। अब आपको क्या करना होगा, प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। एप्लीकेशन रिसिप्ट आपको यहाँ पे शो होगा, यहाँ पे आपका पूरा डिटेल शो होगा। यहाँ पे देखिए पेमेंट स्टेटस अभी नॉट पेड दिखला रहा है, जब आप पेमेंट कर देंगे यहाँ पेड दिखलाएगा। यहाँ पे देखिए अपॉइंटमेंट डिटेल यहाँ पे शो होगा, जैसे एड्रेस क्या है वो यहाँ पे शो होगा, अपॉइंटमेंट आईडी क्या है, डेट एंड टाइम क्या है। देखिए Passport ऑफिस आपको पंद्रह मिनट पहले पहुंचना होगा, यही रिसिप्ट आप वहाँ पे दिखलाएंगे तो आपको एंट्री मिलेगी। इसका आपको प्रिंट आउट निकलवा लेना है या निकाल लेना है, अगर प्रिंटर है तो आप निकाल सकते हैं, अगर नहीं है तो इसको सिंपल सा प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है, एप्लीकेशन रिसिप्ट पे आप इसको पीडीएफ में सेव कर सकते हैं, अगर नहीं है प्रिंट, प्रिंटर आपके पास तो। और इसे पीडीएफ में सेव करने के बाद आप किसी भी शॉप पे जाके वहाँ से भी इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। और इस, और इसके साथ वहाँ पे आपको Passport ऑफिस में आपका फोटो लिया जाएगा, क्लिक किया जाएगा, सिग्नेचर आपको से करवाया जाएगा, सिग्नेचर क्लिक किया जाएगा और जो भी डॉक्यूमेंट है उसे वेरीफाई करके आपको फाइनल आपको एक रिसिप्ट दे दिया जाएगा। ये सारा प्रोसेस होने के बाद आपके पुलिस स्टेशन से आपको कॉल आएगा वेरिफिकेशन के लिए, तो वहाँ पे जो भी आप Passport ऑफिस में डॉक्यूमेंट दिए वही डॉक्यूमेंट सेम आपको वहाँ पे भी देना पड़ेगा पुलिस स्टेशन में भी। और वहाँ से आपका पुलिस वेरिफिकेशन होने के बाद आपके एक हफ्ते दस से पंद्रह दिन लगता है, दस दिन मैक्सिमम आपका Passport आपके बाई पोस्ट घर पे आ जाएगा।
तो मैंने पूरा कंप्लीट प्रोसेस आप लोग को बता दिया कि कैसे आप लोग को फॉर्म फिलअप करना है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों यारों ग्रुप वगैरह में ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें ताकि सबको इसके बारे में पता चल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब के लिए बाय।